हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सहर फेर्शन में दोस्तों आज हम सोल्डर प्रेंशस त्रीपीस बिलाउस की कटिंग बताएंगे किस तरीके से होते हैं क्या सही तरीका कटिंग करने का दोस्तों उसलिए वीडियो को हम सुरू करते हैं कि सबसे पहले एक सीधा निसान लगाएंगे इस तरीके से कि उसके बाद में उपनी लंबाई नापेंगे जैसे कि हमारा लेंद है 14 तो हम 15 पे लगाएंगे कि उसके बाद में इस इसनसान को सीधा कर देंगे इस तरीके से कि उसका सोल्डर है पंद्राइग उसके बाद में इसका हम अर्मूल डाउन करेंगे साथ इंच पर इस तरीके से इसके बाद में एक सीधा निसान लगाएंगे इस तरीके से इसके बाद में इतना हमारा सोल्डर है पंद्राइग शाड़े साथ पर लगाएंगे वादा इंच पलस करेंगे सिलाई मार्जीं के लिए कि एक इंची का सोल्डर स्लोप रखेंगे हम जो क्रास करेंगे सोल्डर को इस तरीके से हम दोनों का सेंटर निकाल लेंगे इस तरीके से कि थोड़ा सा निशान लगा लेंगे जितना हमारा सोल्डर है उसमें हम आधा इंची कम कर देंगे इधर क्रास बैप के लिए कि उसके बाद में सीधा निशान लगा देंगे इसका अपर चेस्ट ना परेंगे इसे 35 है तो पावने 9 इंच और फिस उसमें हम आधा इंची पलस करेंगे इस तरीके सब कुल में लाकर हम दो इंच की लोजिंग डालें कमर का चौथा वाग साड़े साथ और उसमें एक इंची डाट का इस तरीके जाए उसके बाद में इस निसान को सिधा कर लेंगे इसके बाद में साइड में डेव इंच की सिलाई मार्जिंग छोड़ देंगे इस तरीके से फ्रेंच कर्व रखके इसकी गुलाई दे देंगे इस तरीके से हमने तीन इंच पर रखके हम एक सेब दे देंगे इस तरीके से उसके बाद में हम कंधी रखेंगे तीन इंची तो हम पर चाहर पर निसान लगाएंगे इस तो केशें और बैकने हम उपन करेंगे इस तरीके से बैक का भी निसान लगा लेंगे तीन इंच पर इस तरीके से बोट नेक का से दे देंगे असे इस तरीक और अ direito टो हम इसको नाप लेंगे एक बार तो इस तरीके से दोस्तो एक-दम फररफेक्ट है कि उत्त में गपार बैए करद120 का निसान लगा देंगी इस तरीके से दिच में 20 दोड़ा साईट में रखा है लें लेंगे contradd लकिन हम ने सब्सक्राइब के लिए इस तरीके से अंने जले लेंगे दोनु तरफ मसा को तरह के से निसान लगा देए आ Festowanie का कि तरीके सब्सक्राइब साइड़ को इस तरीद यार इस कम अूं कि अफा देइंगे कि उसके बाद में इसकी कटिंग कर लेंगे कि इस तरीके से चटका भी लगा रहेंगे साइड में दोनों करफ बैक डाट का भी लगा लेंगे इस तरीके से कि अगया दोस्तों हम इसकी कटिंग करेंगे इस तरीके से सबसे पहले सेवा निसान कि उसके बाद में सामने की तरफ हम तेन सुद का सिलाय मार्जिंग रखेंगे दाकि आई हुक के पट्टी लगे कि अगया अगया तरफ हम इस तरीके से इसके बाद में बैक को रखके से निसन उठा जो नहीं लंभाई गए निसन इस करेंगें और गले का आर्मोर का इस तरीके से निसन उठा जाए गए पार इस मेंसमें अधुब लोगों को बरावर दिखाई भी कि इस तरीके से इस तरीके से ग्राश फ्रेंट का भी निसान लगा देंगे पाउनेंज अंदर करके इस तरीके और अचता अच्वा कर रखके इस तरीके से गुलाई दे देंगे अच्वह दोस्तों कभी ज्याजा गढना करें इस तरीके से इसका फ्रंट करेंगे चार इंच का इस तरीके निशान लगा लेंगे फिर फ्रेंच कर्व रखके इस तरीके से गुलाई दे देंगे बोटनिक का कि दूस्तों इसका बस्ट पॉइंट आएगा सब्सक्राइब तो हम दस पर निशान लगाएंगे और दूसरा निशान हम दो इंच के नीचे लगाएंगे कि लंबाई वाले निशान को भी हम सीधा कर लेंगे इस तरीके से थार्टी फाइव थार्टी सिक्स और थार्टी कि दोस्तों इस तरीके से फूल बस्ट का दस्वाव हिस्चा कि हमने पौने चाल लिया है और सॉल्डर को भी हम बीचो बीच कर देंगे इस तरीके से कि इस तरीके से एक सीधा निसान लगा लेंगे इसमें हम तीन इंच का डाट देंगे उसके बाद में हम नाप लेंगे जितना हम पो चाहिए कि कमर से यूपर दो इंच बढ़ा ही सही है इस तरीके से कि इसके बाद में इन दोनों निसानों को मिला देंगे इस तरीके से मिला देना है उसके बाद में हम साइड मार्दी में छोड़ देंगे डिलेंची दोस्तों कि आर्मोल को हमने दो सूट उपर उठा दिया इस तरीके से ताकि आर्मोल बढ़ा ना हो कि इस तरीके से साइट का भी निसान लगा लेना है बैक को रखके कि इस तोरीके से हमें तीन इनच वाले निसान पर इस तरीके से एक सीदर मिशान लगा देना है कि दृच्ष कर्व इस तरीके से रखके प्रेंसेस का सेटेहरे है उसको दोस्तों इसको न आप लेंगे इस तरीके से हमारे इदेर है Q 23 कि कि तूसामने की तरफ भी हम स्पर्रादे toughen कि यस तरीके wanna इसके बात में इस तोरी के से क्राश रखे इस तरीके से उठा देने सामने के दरफ कि इसके बास वार हम भावनाहिजस तरीके स्छाइब क्ला देए दोस्तों उसके बाद में हम यह नीचे वाली इधर भी नाप लेंगे कितना हमारा है इस तरीके से इसके भी एक निशान लगा देंगे इस तरहे किसे दोस्तों अब इसके हम कटिंग करेंगे इस तरीके से से मार्किंग पर कटिंग कर देंगे इस तरीके से चटका भी लगा देंगे साइट में भी लगा देना इस तरीके से और सेंटर में भी लगा देना उसके बाद में हम इसको इस तरीके से मिलाके देख लेंगे दोस्तों एकदम परफेक्ट है दोस्तों अब हम इसके क्रास बेल्ट की कटिंग करेंगे जिसको हम यो पट्टी भी बोलते हैं इस तरीके से अब से पहले एक सीधा निशान कि एक सीधा निशान इधर भी लगा लेंगे इस तरीके से इसके बाद में, हम… जैसे के हमारा पउण Яशार इन्ची इस तरीके邊 से पउण चार, पे निशान लगा लेना है, तीन इन्ची हमारा था Soar, हमने पहँण। आई लगा या है तो हमने पवण चार पे लगा या है। तो इन्च लाई मार्जन दोनों तरफ इस तरीके से क्रास निसान लगा देंगे कि उसके बाग में फ्रंट वाले पल्ले को इस तरीके से रखके हम सेब का निसान लगा लेंगे इस तरीके जैसे कि हमारी कमर है तीस तो साड़ह साथ इंची और उपर हम पौना इंची एक्स्ट्रा कर जाएंगे इसके बाद में इस तरीके से सिलाई मार्जिंग का निसान लगा देंगे इस तरीके से रखके हम सेब का एक बार निसान लगा लेंगे उसके बाद में स्केल को रखके इस तरीके से इसका प्रोपर सेब देंगे कि इस तरीके से साइड में उपर की तरफ आधा इंची उठा देना हो इस तरीके से कि यहां भी क्रास कर देना क्योंकि हमने बैग में क्रास किया हुआ कि इस तरीक इस तरफ लिख देंगे फ्रंट ताकि सिलते हों कन्फूजन नहों इस तरीके से मिलाके देख लेना भी बराबर हैं दोस्तों अब हम इसके सिल्व की कटिंग करेंगे सबसे पहले एक सीधा निसान उसके बाद में हम लंबाई नापेंगे जैसे हम कुछ यह नौ तो हम दस पर लगाएंगे इस तरीके से और साड़े तीन इंच में हम इसका आर्मोल डाउन का निसान लगाएंगे इस तरीके 12 इंच है इसका बोटम और तेरा इंच है बाई से इस तरीके से हम साथ पर लगाएंगे यहां पर इस तरीके से स्केल को रखके हम इसका सेफ दे देंगे बाई से और बोटम वाले निसान को और आर्मोल वाले निसान को तीनों निसानों को मिलाएंगे अब इस तरीके से से ले लेना है आर्मोल नाप लेंगे हमारा सोला है तो हम आठ पर लगाएंगे इस तरह के से तो दोस्तों अग्दम परफेक्ट निसान है अस्तीन में भी डेलेंज की सिलाई मार्जिंग छोड़ देना है इस तरह के से यहां भी एक डेलेंज पर निसान लगा लेना है इस तरह के से फ्रेंज करको रखके निसान लगा देना फिर पलट लेना इस तरीके से दुस्तों हम इसके हाले का भी निसान लगा देंगे फ्रेंट पर लेका इस तरीके से कि आधा इंचा अंदर करके उसके बाद में इसके कटिंग कर देंगे इस तरह के से कि चटका भी लगा देंगे और फ्रेंट के हाले को भी हम छाट देंगे इस तरीके से कि आधा है कि आधा है और फ्रेंट पल्ले में चटका भी लगा लेना है ताकि सिलते वक्त कंफिर्ण ना हो कि आधा है कि दोस्तों मेरी कटिंग कंप्लीट हो गए डाइ में यह ईकिस तरीके से दोस्तों ऑगर आप लोगो方 अच्छी लिए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें है लाइक करें शेर करें अक अगर आप दोस्तों अगर आप लोगों कुस्स निया सेखिना को मिला वो तो प्लीच चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकन भी दबा दें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें फिर मिलते हैं एक नेक्स वीडियो में एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर